मेरा पढ़ाई में मन नहीं लगता, क्या करूँ? अगर आप ज़िंदगी में कुछ बनना चाहते हैं, कुछ बड़ा करना चाहते हैं, अपना नाम अपनी कॉलोनी, अपने शहर में, अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में गोल्डन वर्ड्स में लिखवाना चाहते हैं, तो मेरा मन पढ़ाई में नहीं लगता, क्या करूँ के बारे में सोचना आज से और अभी से बंद कर दो। सपने उनके पूरे नहीं होते जिनके बाप बड़े होते हैं, सपने उनके पूरे होते हैं जो जिद पर अड़े होते हैं। इस समय का जो भी आपका गोल है, टेंथ का, ट्वेल्थ का, जेई का, यूपीएससी का, क्लैट का, जो भी एग्जाम आपको डरा रहा है, उस डर को अपने अंदर से भगा दो। सिर्फ अपनी आँखों से उस जीत का जश्न देखो और कानों से तालियों की गूंज सुनो जो आपको अपने गोल को पाने के बाद मिलने वाली है। हम आपको पढ़ाई में मन लगाने के ऐसे सत्रह तरीके बता रहे हैं जो बड़े-बड़े टॉपर्स ने यूज किए और आज वो बहुत बड़े मुकाम पर पहुँच गए हैं। कोई सीईओ बन गया है, कोई बहुत बड़ा एंटरप्रेन्योर बन गया है। चलिए बताते हैं। पहला, लक्ष्य साधो। आपका जो भी लक्ष्य है उसे अर्जुन की तरह देखो। जैसे अर्जुन को चिड़िया की आंख के अलावा कुछ नजर नहीं आ रहा था, ऐसे ही आपको अपने गोल के अलावा और कुछ नहीं देखना। कोई परेशानी नहीं, कोई मुसीबत नहीं, सिर्फ और सिर्फ गोल। आप भी कल के सुंदर पिचई सत्या नडेला बन सकते हो। दूसरा, मेंटर चुनो। अपने गोल को, जो तुमने गोल चुना है उसका एक मेंटर चुनना होगा। मेंटर कौन होता है? कोई आपका टीचर हो सकता है या कोई सीनियर हो सकता है, कोई आपका बड़ा भाई बहन हो सकता है। जो गोल आप अचीव करना चाहते हो वो उस गोल को अचीव कर चुका हो। वह आपको पढ़ाई के सारे तरीके बताएगा, सारी कमजोरियाँ बताएगा, सारी डिफिकल्टीज बताएगा। तीसरा तरीका, प्लानिंग करो। अपने टाइम पीरियड की प्लानिंग करनी चाहिए। लास्ट का एक महीना हमेशा रिवीजन का होता है। टेस्ट से पहले रिवीजन का टाइम रखो। अपने सब्जेक्ट को डे वाइज बांट लो। डिफिकल्ट सब्जेक्ट को बाद में करो, इजी सब्जेक्ट को पहले करो। हमेशा डिफिकल्ट और इजी सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन बनाते हैं। उन्हें डेट वाइज लिखो, उन्हें प्रैक्टिकली इवेल्युएट करो कि कौन से लेसन में आपका कितना टाइम लगता है। फोर्थ तरीका, वीक सब्जेक्ट्स देखो। आपके कौन से वीक सब्जेक्ट्स हैं और कौन से स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट हैं। जो आपके स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट हैं उन्हें आप आसानी से कर लोगे और जो डिफिकल्ट सब्जेक्ट हैं उनमें आपको मुश्किल आएगी। तो डरने की कोई बात नहीं है। फिफ्थ तरीका, ट्यूशन, कोचिंग, ऑनलाइन पढ़ाई। अगर आपसे वो सब्जेक्ट नहीं हो पा रहे हैं तो आप उसके लिए ट्यूशन देखो, कोई कोचिंग लो या ऑनलाइन पढ़ाई करो, लेकिन डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट से घबराओ नहीं। घबराने से कुछ हासिल नहीं होगा, डरने से कुछ भी नहीं होगा। अगर आप ये सोचोगे कि मेरा मन पढ़ाई में नहीं लग रहा तो उसको लगाओ। जब आप सारे सब्जेक्ट्स को आराम से समझने लगोगे तो आपका पढ़ाई में मन खुद ब खुद लगने लगेगा। सिक्स तरीका, अपना टाइम टेबल बनाओ। डेढ़ डेढ़ घंटे का पढ़ाई का स्लॉट बनाओ। हर डेढ़ घंटे के बाद पंद्रह मिनट का ब्रेक लो। उसमें आप कुछ भी कर सकते हो, लेकिन ये ब्रेक आपकी पढ़ाई में एनर्जी भर देगा। Seventh point, test series join करो। कोई टेस्ट सीरीज ऐसी ज्वाइन कर लो जिससे आपको पता चलता रहे कि आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है। नंबर कितने भी कम आए, बिल्कुल भी मत घबराना। जैसे जैसे आप टेस्ट देते जाओगे आपके नंबर इंप्रूव होते जाएँगे। आपको पता चलता जाएगा कि आपको कौन सा टॉपिक अच्छा नहीं है, उस टॉपिक को फिर से पढ़ो, फिर से तैयारी करो। एट्थ पॉइंट, रिदम। आप अगर हमारे ये सारे तरीके फॉलो कर लोगे तो देखना आपका एक रिदम बन जाएगा। जैसे जैसे आप पढ़ते जाते हो, जैसे जैसे आपको चीज़ें समझ में आने लगती है, आपका दिमाग तेजी से काम करना शुरू कर देता है और आप बहुत तेजी से चीज़ों को समझने लगते हो, याद करने लगते हो और आप अपने गोल के पास पहुंचने लगते हो। नाइन्थ पॉइंट, फॉर्मूले एंड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। फॉर्मूले और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स या डेट्स याद करने में डिफिकल्टी आती है, आप इसे बार-बार भूल जाते हो। इसके लिए आप कोई लॉजिक देखो, किसी चीज़ से कनेक्ट करो। जब आप इन चीज़ों को कनेक्ट करोगे तो आपको ये चीज़ें याद होती जाएंगी। घर में किसी ना किसी को सुनाओ, लिख कर दिखाओ, ये सब स्मूथ हो जाएगा। टेंथ तरीका, अपनी स्टडी टेबल सूरज की तरफ रखो। जहां से सूरज की रोशनी आपके कमरे में आती हो उस तरफ अपनी स्टडी टेबल को रखो। सूरज की रोशनी हमेशा आपको पॉजिटिव एनर्जी देती है। सुबह उठकर अगर आप सूरज की तरफ देखेंगे तो आपको लगेगा कि आपके अंदर पॉजिटिविटी भर गई है। इलेवेंथ पॉइंट, अपनी टेबल पर सरस्वती देवी जी की मूर्ति रखो। सुबह जब पढ़ाई शुरू करो तो उनकी वंदना करो, हाथ जोड़कर उनसे अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए पूजा करो। ट्वेल्थ पॉइंट, एक्सरसाइज। कम से कम आधा घंटा एक्सरसाइज सुबह करो, आधा घंटा शाम को करो। जब भी आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको एनर्जी की बहुत ज़रूरत है, पॉजिटिव रहने की ज़रूरत है। इसलिए आपको कम से कम आधा घंटा सुबह और आधा घंटा शाम को एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए। आपके अंदर एनर्जी भर जाएगी, आपका मन अच्छा हो जाएगा। फिजिकल एक्टिविटी आपको हमेशा एनर्जी देती है।
थर्टींथ तरीका, बैलेंस डाइट। जब भी आप एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो बैलेंस डाइट खाओ। आपकी प्लेट में protein, carbohydrate, fats, vitamins, minerals सब कुछ होना चाहिए। इससे आपको बहुत एनर्जी मिलेगी और लेजीनेस भी फील नहीं होगी। आप बीमारियों से भी बचे रहोगे और दिमाग बहुत तेजी से काम करेगा। फोर्टीन्थ पॉइंट, अच्छी संगत। यह तो आपने खूब सुना होगा कि जैसे पांच लोगों में आप उठते बैठते हो वैसे ही आप खुद बन जाते हो। इसलिए आप ऐसे दोस्त बनाओ जो आपके गोल का सेम गोल रखते हों और आपसे भी अच्छा कर रहे हों। आपको बहुत मोटिवेशन मिलेगा और पढ़ने के नए-नए तरीके पता चलेंगे। फिफ्टींथ तरीका, mobile, social media, games, television. मैं ये बिल्कुल सलाह नहीं दूंगी कि आप इन सबको कट कर दो, इनसे कट ऑफ हो जाओ। नहीं, आप अपने टाइम टेबल में थोड़ा-थोड़ा टाइम हर चीज़ को दो। एक टाइम में आप अपनी सिर्फ 10 मिनट फेसबुक को दो, 10 मिनट व्हाट्सएप को दो और सारे नेगेटिव लोगों से दूर रहो। सिक्सटींथ तरीका, पॉजिटिव लोगों के साथ रहो, पॉजिटिव लोगों से बातें करो। कम से कम हफ्ते में एक बार जरूर ऐसे लोगों से बात करो जिनसे बात करके आपको खुशी फील होती है, मोटिवेटेड फील होता है, आपको अच्छा लगने लगता है। सेवनटीन्थ और सबसे इम्पॉर्टेंट तरीका, पेरेंट्स से बातचीत जरूर करो। जब आप एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो अपनी माँ से अपनी तैयारी की बात करो। हो सकता है वो आपके पेपर में ना जानती हों, हो सकता है वो आपके सब्जेक्ट्स भी नहीं जानती हों, लेकिन बच्चों, माँ से बड़ा मोटिवेशन देने वाला दुनिया में कोई नहीं है। भूल जाओ कि मेरा मन पढ़ाई में नहीं लगता और दिखा दो इस दुनिया को कि तुम क्या चीज हो। अपनी माँ का नाम रोशन करो। अंत में तुमसे बस इतना ही कहना चाहूंगी, जहां पर भी हो, जिस हालात में भी हो, एक बार तो मन से कोशिश करो, तुम्हारी जीत की गूंज हवाओं में होगी।